नमस्कार दोस्तो आपके अपने यूटूब चैनल क्रिप्टो राठ होर में आप सभी का स्वागत है दोस्तो दोस्तो आज हम डिस्कस करेंगे एक न्यूज का जो न्यूज रिगार्डिंग है बिटकोइन से लेटेड ठीक है दोस्तो तो अभी इंकम टेक्स में इंडिया में 13 अफ देसंबर को टोटल नाइन सिटीज में नाइन बिटकोइन जो एक्षेंज है दिल्ली मुंबई गुर्गावां गोवा कोची बैंगलोर एमदाबाद इन जेगां पर छापा मारा है ठीक है दोस्तो जो यह जो छापा मारा है वो सुप्रीम कोर्ट इंडिया ने अभी थोड़े दिन पहले बोला था सेंटर को और और को कि बिटकोइन की जो करंसी है बिटकोइन को रेगुलेट करने के बारे में क्या कदम उठाय जा रहे हैं और इंकम टक्स विभाग को इन्होंने आदेश जारी किया था गोर्मेंट ने फिर इंकम टक्स क को बोला है कि बिटकोइन का जो रेट काफी इंक्रीज हो रहा है इससे पहले कि काफी लोग इसमें जुड़ें और इंकम टक्स विभाग को यह बोला गया कि आप सेक्शन वन डबल थरी ए के अंदर रगत आप छापा मारे और जो भी बिटकोइन एक्सचेंज हैं इंडिया बैंक अकाउंट है उनको देखा जाए और वो आई टी आर फाइल कर रहे हैं कि नहीं इंकम टेक्स दे रहे हैं नहीं कि जो सिक्स मेजर सिटीज है बैंगलोर नुदेली हैदराबाद कोचिक करना कोलकटा एंड गड़गावा ठीक है और इंकम टेक्स विभाग ने जो छप पैसा इंवस्ट किया हुआ है और इनके जो बैंक अकाउंट है उन्हों में वो पैसा कहां से आया है और उन्होंने इंकम टेक्स फाइल किया है कि नहीं ठीक है और आर बियाई इसके बारे में और से भी एक पॉलिसी बनाने जा रहे हैं बहुत जल्दी इसकी रिपोर आने क और मुंबई और बैंगलोर में कुछ बिजनिस भी स्टार्ट हो चुका है अलड़ी ट्रांजेक्शन बिटकोइन में हो चुका है और बैंगलोर में तो एक कपल ने बैंगलोर में अपनी शादी के गिफ्ट में सिरफ यह बोला है कि शादी का जो गिफ्ट कोई भी अगर उ तो इसका जो रेट बढ़ने के साथ साथ गुवर्मेंट यह चाहरी है कि इसके उपर एक बिल लेकर करके आजाए और इसका इलेगल यूज हो रहा है साइबर क्रिबिनल्स में और रेंस वे जो अटैक हुआ था वाइरस का वो फिरुथी के रूप में भी इसको बिटकोइन के रूप में मांग रहे थे फिरुथी तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए बिटकोइन का जो मार्च में मिटिंग हुआ था ऐसे चुम के द्वारा और वाइस चांसलर से उसमें इंडिया के और ग्लोबली हमने बिटकोइन के बारे में सजेस्ट किया था कि बिटको और इसकी जो रेगुलेटरी बोडीज है वो कुछ पोलीशी लेकर के आएंगे और जो इपोंजी स्कीम चल रही है एट पर जेंट इंटरनेशनली उसमें जो इन्वस्टर का जो पैसा डूबता है वो कैसे बचे ठीक है तो इसमें दो कटेक्री होंगी फ़ली कटेक्री होगे ट्रेडिंग की बिजनिस कटेगरी में जो भी इंकम टैक्स है उसका दायरह अलग होगा और जो ट्रेडिंग जो करते हैं लोग और उनका जो इंकम टैक्स का दायरह होगा वो कुछ अलग होगा और उन सब को ये जीस्ट के दायरह में लेकर करके आएंगे तो इसके अ रहे हैं कि नहीं फ़स्ट थिंग ठीक है सेकेंड यह यह एकि यूजर्स के जो ट्रेडिंग अकाउंट है उनमें जो पैसा है वह कहां से आया और वह इंकम टेक्स फाइल कर रहे है कि नहीं अलड़ी 20 से 25 लाख अकाउंट का पता चला इंकम टेक्स विभार को जिसमें जो बैंक की डिटेल्स है वो काफी मिली है उनको जैसा कि 23,000 रुपे से लेकर के 10 लाख तक विट कोईन का रेट चला गया है तो उसके रेट को ध्यान में रखते विए इंटरनेशनली काफी बूम हो रहा है तो सुप्रेम कोश्ट ओफ इंडिया ने सेंट्रल गवर्मेंट को और रबियाई को यह बोला है कि आप इसके उसमें कुछ कदम उठाएं अपने कुछ पूली से लेकर के आएं तो उसको ध्यान में रखते विए जितने भी एक्षेंज चल देओं इंडिया में टौप उनमें काफी यूजर्स ने पैसा लगा रख है 20-25 अध्यूजर्स ने पैसा लगा रख है जो की इंकम टेक्स जिन्हों ने फाइल किया है कि नहीं उनके जो बैंक अकाउंट है उनकी जो डेटेब्स है वो अभी दिरे दिरे इंकम टेक्स ड के रूप में रेमिटेंस के रूप में तो हर तरफ से इंकम टेक्स विबाग को यह करवाई करनी पड़ रही है जो की बहुत एक अच्छा कदम है तो इससे गबराने की जुरूत नहीं है अगर आप बिटकोईन की ट्रेडिंग करते हैं इन्वेस्ट करके प्रोफिट करते हैं ठीक है फ्रेंट्स तो उस चीज़ को आप द्यान में रखते हुए सेफ ट्रेडिंग कीजिए और जो इपुंजी स्कीम्स हैं उनसे बच के रहें ठीक है और अभी एक बिटकोईन करेट तेरा लाख ब्यासी जार तिन सो ग्यारा रूपए है ठीक है और आगे अनुल टाम है इंकम टक्स के दारे में लाया जाए से भी जी एस्टी के दारे में लाया जाए उन सभी बात में को धान में रखने के लिए ही जो कल की जो रैड पड़ी है वो इसलिए है और जो रिपोर्ट है इंकम टक्स डिपार्टमेंट गोर्रमेंट ओफ इंडिया को और भी आई को सो किजी थैंक यू वर्यमच फ्रेंट्स